नमस्कार दोस्तों, मैं Nagina Sharma Bokaro से BOKARO GARDEN में आप सभी का तहे दिल से स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आप यहाँ कुछ फ्रूट और वेजिटेबल्स देख रहे हो, साथ ही आप दूध के पैकेट देख रहे हो। अभी मेरे comment में आया है कि थोड़ी सी कुछ जानकारी आप दे सके, तो सबसे बड़ी जानकारी है कि आप जितना ज़्यादा अपने हाथ पैर को धोते रहते हैं, मुंह को धोते रहते हैं, हर एक खाने वाली वस्तु को धो के उपयोग करनी है। और ये सबसे बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ अभी है जो आपको करनी है। तो इसके लिए आप फोर्स के साथ पानी, अगर आपके पास पानी की सुविधा है तो ऐसे करके भी आप फोर्स के साथ धो सकते हो, और अगर नहीं तो बाल्टी में ले करके भी, बकेट में ले करके भी धो सकते हो। साथ ही जिस पैकेट में ये आया है उस पैकेट को भी आपको अच्छी तरह से धो कर साफ़ कर लेनी है, सुखाने के बाद इसका उपयोग करना है। दोस्तों, मैं इसलिए यहाँ मिर्ची के पास लाई हूँ कि आप देख लो, अभी भी नहीं लगाए हो तो लगा लो, क्योंकि ये बूढ़े वक्त में हमारे बगीचे के जो फ्रूट सब्जियाँ होती हैं वो बहुत काम आती हैं। इसको आप गमले में भी लगा सकते हो, कैसे लगानी है, क्या केयर करनी है, इस पर तो ढेरों वीडियो मैंने डाल रखी है। दोस्तों, comment में जो आया था उसमें ये था कि मैडम ये lockdown में अपना तो काम चल जा रहा है, लेकिन पेड़ पौधे का क्या करूं, अभी तो मार्केट बंद है, डीएपी एनपीके ये सब मिल नहीं रहे हैं, दुकान ही बंद है, तो मिलेगी कहाँ से, तो ऐसे में पौधे को क्या करूं। तो इसी पर मैं आज video आपसे share कर रही हूँ कि आप जो यहाँ सामने देख रहे हो, ये मेरा जो पनीर निकाला जाता है दूध से, जो पनीर निकालते हैं हम लोग, उसी का पानी पड़ा हुआ है। साथ में आपको यहाँ चाय पत्ती दिख रही है। तो ये चीज़ आपके यहाँ भी होती होगी। पनीर का पानी को बहुत फ़ायदेमंद है पौधे के लिए। साथ ही जो जिस तसले में आप दूध बनाते हो उस तसले में जो बचे हुए हिस्से जो रह जाते हैं तसले में, उसको धो करके भी आप अपने पौधे में डाल सकते हो। साथ ही चाय पत्ती को सुखाकर या जो भी फ्रूट आप खाते हो, आपने अभी पपीता देखे हैं उसके छिलके हुए हैं, या सब्जी जो काट करके पानी फेंकते हैं उसको फेंको नहीं, अभी पौधे को दे दो। आपके बगीचे में इस तरह के जो सूखे हुए पत्ते देख रहे हो, इस तरह के पत्ते तो गिरते ही रहते हैं, इन सबको fertilizer के रूप में आप उपयोग कर सकते हो। ये पत्ता जो गिरता है, बर्बाद होता है, ये हमारे लिए, हमारे plant के लिए बहुत अच्छा है। ये जैसे जैसे ये डिकम्पोज होगा वैसे वैसे ये nitrogen देता है और आपको जो plant को जो यूरिया की कमी होती है उस कमी को भी पूरा करता है। आपको कोई ज़रूरी नहीं है कि मार्केट से आप ला करके यूरिया या एनपीके या डीएपी डाला करो। साथ ही दोस्तों, अभी गर्मी काफ़ी बढ़ने जा रही है, अपने पौधे को आप यहाँ देख रहे हो मेरे बगीचे से निकले हुए ये इसको कचरा ही बोल सकते हो कि लोग कचरा समझते हैं, लेकिन आपके लिए कचरा हो सकता है, आपके पौधे के लिए जीवनदायिनी है। इससे आप अपने पौधे को जो भूसी हो, जो भी आपको सूखे पत्ते हों, नारियल के छिलके हों, या फिर आपके पास कोकोपीट हो, चाय की पत्ती पुरानी पड़ी हुई हो, उससे आप मल्चिंग कर देते हो तो ये fertilizer का भी काम करता है। मैं यहाँ आपको बता दूँ, आप करने को मल्चिंग करते हो लेकिन वो डी, ये डिकम्पोज होता है और आपके पौधे को वो पोषण देता है। तो ये काम भी आप कर सकते हो। और इस तरह से आपको जो fertilizer की कमी महसूस हो रही है अभी lockdown में, वो महसूस नहीं होगी। वीडियो अच्छी लगे तो आप प्लीज़ इसको लाइक और share ज़रूर कर देना, ताकि बाकी लोगों को जो मन में ये प्रश्न आ रहा होगा कि अभी क्या करें, D A P N P के नहीं मिल रहा है, पौधे मरने पर हैं, तो उनको भी फ़ायदे हो जाएंगे। आप अपने दोस्तों में, रिलेटिव में इसको share कर सकते हो। साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो subscribe कर लेना। मैं चलती हूँ, आप सबों को नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और मेरे बच्चों को मेरा बहुत बहुत प्यार।